भारत के पवित्र माटी ने ऐसे दुर्लभ संतों को पैदा किया है जो कि परम सिद्ध हुए, लेकिन उनके बारे में आम जनता तक बहुत ही कम जानकारी पहुंच पाई है। ऐसे ही एक कम चर्चित योगी हुए tat wale baba. आपने सुना होगा कि हिमालय के सिद्ध क्षेत्रों में कई स्थान ऐसे हैं जहां उम्र का बढ़ना रुक जाता है। युवा अगर वहां हजारों साल तपस्या करे तो भी वो युवा ही रहता है। ऐसा ही चमत्कार बाबा के साथ हुआ, क्योंकि बाबा की उम्र सैकड़े तक पहुंच गई, लेकिन उनकी शारीरिक अवस्था 30-35 वर्ष के आगे नहीं पहुंच पाई। गठा हुआ कसरती शरीर, धरती को छूते लंबे लंबे भूरे बाल, ओज से चमकता चेहरा और बुढ़ापे की उम्र में भी जवानी से भरा शरीर, यही थी tat wale baba की पहचान। उनकी योग शक्ति और लौकिक चमत्कारों से आज दुनिया भले ही अनजान है, लेकिन उनकी उपलब्धियां और शक्तियां बहुत महत्वपूर्ण थीं। tat wale baba का जन्म पंजाब के एक मध्यवर्गीय परिवार में हुआ था। बचपन में पारिवारिक परिस्थितियों के कारण वो अधिक शिक्षा ग्रहण नहीं कर पाए थे। 9 साल की उम्र में वो योग और ध्यान करने लगे। बड़े होने पर उनकी शारीरिक बनावट देखकर मित्रों ने उन्हें आर्मी ज्वाइन करने का सुझाव दिया। वो इसके लिए मान गए और उन्होंने आर्मी ज्वाइन कर ली, लेकिन उनको आर्मी का जीवन रास नहीं आया। उन्होंने 2 महीने के बाद ही इस्तीफा दे दिया और साधुओं की तरह जीवन जीने लगे। कहते हैं एक दिन अयोध्या में उनकी मुलाकात किसी संत से हुई। उनकी सलाह पर उन्होंने महावीर दास नाम के एक योगी को अपना गुरु बना लिया। इसके बाद वो वस्त्र त्याग कर केवल जूट पहनने लगे। इसी वजह से लोग उन्हें टाट वाले बाबा के नाम से पुकारने लगे। कुछ दिनों बाद वो हिमालय चले गए। वहां एक गुफा में रहकर ध्यान और योग साधना करने लगे। हिमालय के एकांत गुफा में बाबा ने अनेक वर्षों की कठिन साधना की और कई सिद्धियों को पा लिया।
बाबा के साथ उस गुफा में एक खतरनाक सांप भी रहता था, लेकिन ना तो बाबा ने उसे और ना ही उसने बाबा को कभी कोई नुकसान पहुंचाया, बल्कि वो कई बार बाबा के शरीर से लिपट जाया करता था। बाबा का कहना था कि सांपों को कुछ हानि ना पहुंचाई जाए तो वो बेवजह किसी को नहीं डसते। बाबा की उम्र करीब सौ के लगभग थी, लेकिन उन्हें देखकर उनकी अवस्था तीस पैंतीस वर्ष से ज्यादा की नहीं दिखाई देती थी। बाबा जब ऋषिकेश पहुंचे तो वो कई घंटों गंगा के किनारे बैठे रहे। बाबा ये जानना चाहते थे कि कौन सा स्थान उनकी साधना के लिए सही रहेगा। तब भगवत प्रेरणा से वो हिमालय के मणिकूट पर्वत पर चले गए। वहां पर एक जीर्ण शीर्ण वृद्ध एक गुफा में रहता था। बाबा ने उसे अपने पास बुलाया और कुछ बातें की। आश्चर्यजनक रूप से ये चर्चा कई घंटों तक चलती रही, लेकिन चर्चा के बाद वो वृद्ध अपनी गुफा बाबा के लिए खाली करके हिमालय की तरफ प्रस्थान कर गया। उसने कहा कि अब उसका जीवन पूरा हो गया है और उसे इस गुफा की जरूरत नहीं रहने वाली है। बाबा ने अपने जीवन में कभी कोई चमत्कार नहीं दिखाए, लेकिन उन्हें जानने वाले कहते थे कि बाबा जो कह देते हैं वो पूरा हो जाता है। मसलन किसी भक्त को उन्होंने बीमारी से ठीक होने का आशीर्वाद दिया तो वो तत्क्षण ही उस बीमारी से मुक्त हो गए। इसी तरह कई निसंतान दंपतियों ने बाबा के आशीर्वाद से संतान प्राप्त की। महर्षि महेश योगी अपने अनेक कार्यक्रमों में टाट वाले बाबा को बुलाया करते थे। भक्तों के अनुसार वहां मौजूद हर शख्स बाबा के बलिष्ठ देह देखकर उन्हें तीस साल का नौजवान ही समझता था, लेकिन उस समय उनकी उम्र 120 वर्ष के आसपास थी। हालांकि बाबा की सटीक उम्र की जानकारी किसी के पास नहीं थी। यहाँ मौजूद सभी लोग बाबा को देखकर उनकी तरफ एक खिंचाव महसूस किया करते थे।
महेश योगी के ज्यादातर शिष्य विदेशी हुआ करते थे, लेकिन वो सभी tat wale baba के मुख से निकली बातें सुनने को बेकरार रहते थे। बाबा हिंदी में उन्हें उपदेश देते थे, जिसके महेश योगी अंग्रेजी में रूपांतरण कर भक्तों को सुनाते थे। बाबा की बलिष्ठ और आकर्षक देह के साथ ही उनकी ओजपूर्ण वाणी भी विदेशी भक्तों को अत्यधिक प्रभावित किया करती थी। बाबा की उम्र के बारे में जानकारी जुटाने वाले भक्तों को बाबा के बचपन के एक मित्र ने बताया था कि 30 वर्ष के बाद बाबा के शरीर पर उम्र का असर दिखाई देना बंद हो गया था। इसके बाद बाबा का शरीर आजीवन युवावस्था में ही रहा। हिमालय की गुफा में अपना ज्यादातर जीवन बिताने वाले बाबा को अपनी मृत्यु का भी पूर्वाभास हो गया था। उन्होंने अपने एक शिष्य को बताया था कि पास के जंगलों में रहने वाला एक बदमाश उनसे बहुत ईर्ष्या करता है। उसी की बंदूक की गोली पीठ पर लगने से उन्हें ये देह त्यागनी होगी। शिष्य ने ये सुनकर बाबा से इस तरह न जाने का अनुरोध भी किया, लेकिन सर्वसमर्थ होने के बाद भी बाबा प्रकृति के सहज क्रम में बदलाव नहीं करना चाहते थे। बाबा की गुफा के पास एक शख्स आश्रम बनाने लगा। बाबा ने एकांत में विघ्न आने का कहकर उसे ऐसा करने से रोका। तब बाबा की भविष्यवाणी के अनुसार जब वो सुबह नदी में स्नान करने गए, तब उसी समय बदमाश ने छुपकर उनकी पीठ पर गोली मार दी। इस प्रकार बाबा ने अपनी लौकिक लीलाओं का अंत किया। tat wale baba अपने जीवन काल में ऐसे कई रहस्य पीछे छोड़ गए जो आज तक अनसुलझे हैं। भारतीय योग परंपरा के एक श्रेष्ठ योगी को हमारा प्रणाम। वीडियो पसंद आए तो इसे आगे शेयर कर दें। धन्यवाद।